नमस्कार दोस्तों, Bihar Express में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, MITHILA KO AMRIT BHARAT EXPRESS train तो मिल गई है, लेकिन सीमांचल के साथ यहाँ पर बेईमानी की गई है। सीमांचल का मतलब मेरा है कि jogbani से या फिर पूर्णिया से amrit bharat express ट्रेन को देना चाहिए था कम से कम, क्योंकि बड़ी आबादी को यहाँ पर फ़ायदा होता और लोग इसका लाभ भी उठाते। और jogbani से वैसे भी ट्रेन जो है वो लंबी दूरी की कम है, दिल्ली के लिए महज एक ही ट्रेन है सीमांचल एक्सप्रेस। तो यहाँ से बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी, यहाँ पर से अगर इस ट्रेन को दिया जाता, एक ट्रेन को कम से कम दूसरी वाली, तो कहीं ना कहीं लोग बड़ा तबका को लोगों को फ़ायदा होता यहाँ पर। लेकिन सीमांचल के साथ जो है यहाँ पर बेईमानी की गई है। तो क्या पीएम नरेंद्र मोदी को सीमांचल नज़र नहीं आता, सिर्फ मिथिलांचल या फिर अन्य शहर जो है वो नज़र आता है? सीमांचल का इलाका पंद्रह वर्षों से ट्रेन से वंचित है। मैं बात कर रहा हूँ forbesganj और सहरसा darbhanga रेलखंड की। यहाँ पर पंद्रह सालों से लोग जो है वंचित हैं ट्रेन को लेकर, लेकिन यहाँ पर मोदी जी का ध्यान जो है वो नहीं जा रहा है और अलग-अलग जगह से ट्रेन जो है वो चलाई जा रही है। तो इसको लेकर सांसद और विधायक इन सभी को आगे आना चाहिए और ये बात जो है रखनी चाहिए, आगे तक पहुंचानी चाहिए। कम से कम jogbani या फिर पूर्णिया से कम से कम एक amrit bharat express ट्रेन तो मिले ही मिले, कम से कम इतना तो करना ही चाहिए सांसदों और विधायकों को। तो इस पर लोगों के कई सारे कमेंट भी आए हैं, उस कमेंट को भी मैं आगे पढ़ने वाला हूं, तो आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। आगे जिन लोगों ने कमेंट किए हैं और कई सारी लोगों ने डिमांड भी की है, तो उसको भी मैं पढ़ूंगा और आप सभी को बताऊंगा। साथ ही आप भी कमेंट कर सकते हैं, उस कमेंट को मैं किसी न किसी वीडियो में लूँगा। आप कमेंट करते हैं तो मैं उस सुझाव को ज़रूर लेता हूं और लगभग मैं सभी कमेंट को पढ़ता हूं और सभी का रिप्लाई भी करता हूं। तो आप भी कमेंट करते रहिए और उसका रिप्लाई जो है वीडियो के रूप में या फिर टेक्स्ट मैसेज के रूप में आपको ज़रूर मिलेगा। तो फटाफट से मैं उस सभी कमेंट को पढ़ देता हूं जो भी कमेंट आया है। तो सबसे पहले नंबर पे है एमडी शफीक, इन्होंने लिखा है कि भाई बनमनखी स्टेशन का वीडियो बना दो। तो देखिए शफीक भाई, मैं कोशिश करता हूं कि मैं हर जगह का वीडियो बनाऊं और डालूं, तो जो भी संभव हो पाता है मैं उन सभी जगहों का वीडियो ज़रूर मंगवाता हूं और डालता हूं अपने चैनल पर, क्योंकि मैं हर जगह पहुंच नहीं सकता। इसके अलावा अनिल दास ने लिखा है कि darbhanga टू श्री गंगानगर राजधानी एक्सप्रेस जो है वो देनी चाहिए। बिल्कुल आपका सुझाव सही है। इसके अलावा एमडी इस्माइल आज़ाद ये लिखते हैं कि सरायगढ़ बाईपास का अपडेट दीजिए सर। तो बिल्कुल ज़रूर, जैसे ही हम तक अपडेट पहुंचेगी ज़रूर मैं आप सभी को अपडेट जो है वो देता रहूँगा। तो आगे बढ़ते हैं, शीतल महतो लिखते हैं कि भागलपुर से नई दिल्ली तक amrit bharat express ट्रेन देनी चाहिए।
इसके अलावा विकी लिखते हैं कि jogbani forbesganj को झुंझुना भी नहीं, पंद्रह साल पीछे और कर दिया सीमांचल को। तो बिल्कुल सही बात है, पंद्रह सालों से लोग जो है वो लंबा इंतज़ार कर रहे हैं। इसके अलावा राजा कुमार जी लिखते हैं कि कोशिश नहीं दीजिए, यानी कि ये बोल रहे थे कि ललित ग्राम का इलेक्ट्रिफिकेशन का अपडेट दीजिए, तो मैं बोला था कि कोशिश करता हूं, तो वहीं पर उन्होंने लिखा है कि कोशिश नहीं कीजिए, बिल्कुल आप जो है ललित ग्राम का वीडियो दीजिए ही दीजिए। तो बिल्कुल मैं कोशिश करूँगा कि ललित ग्राम का वीडियो आपको दिखाऊं। इसके अलावा अरविंद कुमार लिखते हैं कि jogbani से गया जंक्शन तक एक ट्रेन देना चाहिए। तो बिल्कुल आपकी बात जो है वो आ चुकी है इस वीडियो में, तो ज़रूर ये बात जो है आगे तक पहुंचेगी। इस वीडियो को ज़रूर शेयर किया कीजिए ताकि ये वीडियो जो है आगे पहुंचे और हो सकता है कि आपकी बात जो है वो आ, सुन ली जाए। तो फटाफट से दो चार कमेंट और ले लेते हैं और उसके बाद इस वीडियो को एंड करेंगे। तो महबूब आलम ने लिखा है कि पूर्णिया से मुंबई के लिए भी ट्रेन जो है होनी चाहिए, तो बिल्कुल होनी चाहिए महबूब साहब। और इसके अलावा राम सुखित लिखते हैं कि मैं दिल्ली से आपका वीडियो देख रहा हूं, तो बहुत बहुत शुक्रिया, आप दिल्ली से वीडियो हमारा देखते हैं। वैसे आप भी हमें कमेंट कर सकते हैं कि आप इस वीडियो को कहां से, किस जगह से देख रहे हैं, ताकि मैं कोशिश करूं कि उस जगह का वीडियो लाऊं। और एक मेरी मजबूरी है कि मैं हर जगह पहुंच नहीं सकता, तो इसलिए मैं अलग-अलग माध्यमों से वीडियो जो है वो मंगवाता हूं। और आप तो जानते हैं कि आजकल जो है वो सभी लोग जो है बिज़ी होते हैं अपने काम धंधे में, तो वीडियो भी आ पाना हमारे पास मुश्किल होता है। तो अगर अपने आसपास का कोई भी वीडियो हम तक अगर पहुंचाना चाहते हैं तो नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर आप हमें वीडियो भेज सकते हैं। साथ ही उस खबर के बारे में आप बता भी सकते हैं कि किस बारे में ये खबर है। तो नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर आप अपने आसपास की कोई भी खबर रेलवे से जुड़ी या फिर कोई भी खबर हो तो वह आप हमें सीधे व्हाट्सएप कर सकते हैं। तो ये आपका अपना चैनल है, इस चैनल का भागीदार बनिए, सहयोग कीजिए और आपकी आवाज़ जो है, अपनी आवाज़ आगे तक पहुंचाइए, सरकार तक पहुंचाइए, आवाज़ आप उठाइए और माध्यम हम रहेंगे, हमारे माध्यम से आप तक ये सरकार तक ये आवाज़ जो है वो पहुंचेगी। तो आपकी सहायता की ज़रूरत है और आप जो है वीडियो हमें भेज सकते हैं, साथ ही कोई भी खबर भेज सकते हैं। बाकी इस वीडियो में कमेंट करने वाले जो भी लोग होंगे उनका अगले किसी न किसी वीडियो में हम जो है वो कमेंट लेंगे, तो ज़रूर अच्छे से अच्छे कमेंट कीजिए। तो चलिए इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं और आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक देखते रहिए बिहार एक्सप्रेस यूट्यूब चैनल।